सपना और अंशु के रिश्तों में दरार डालने की कौन कोशिश कर रहा है? हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से dimple vlogz पर। सॉरी, इस बार भी वॉइस ओवर ही है, मैं कल आऊँगी आपके सामने, रूबरू होंगी, सामने आकर बात करूँगी। अभी जो मेरा वीडियो आया है अंशु को लेकर, मैंने एक अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करी थी, उस पर कुछ एक कमेंट आए हैं तो उन पर भी बात करेंगे, लेकिन चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि सपना जो ज़िंदगी में आगे बढ़ चुकी है, थंबनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि टॉपिक क्या है हमारा। अंशु और सपना के रिश्तों में कौन डाल रहे हैं दरार, ये कौन से रिश्तेदार आ गए, बहुतेरे लोगों को नहीं पता और ना ही हम लोग उनके चैनल का नेम जो है वो डिस्क्लोज़ करने वाले हैं, क्योंकि हम लोग उनको कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं उनके चैनल की, ना ही प्रमोट करना चाहते भी हैं। और ऐसे दकियानुसी लोगों को ना क्या कहते हैं ना, ये सोशल मीडिया एक समाज ही है, सोशल मीडिया भी अब, क्योंकि सोशल मीडिया पर ही सब लोग अपनी जीवन की जो भी है डेली Vlogging कर रहे हैं ना, जीवन की सब बातें रख रहे हैं। कुछ अच्छी हैं, कुछ बुरी हैं, कुछ अच्छी यादें हैं, कुछ कड़वी यादें हैं। तो सपना जो है बड़ा अपने आप को कंट्रोल करके बैठी थी, लेकिन कुछ तो ऐसा हुआ ना, तीन चार महीने से पहले ही भूमिका बांधनी शुरू कर दी थी सपना ने। धीरे धीरे वो बातें जो है वो क्लियर कर रही थी कि क्या कुछ हो, हो रहा है उसके साथ, है ना। लेकिन ठीक है, कोई समझने का नाम नहीं ले रहा था। वो अंदर ही अंदर घुटती रहती थी, रोती रहती थी, परेशान थी, अंशु भी परेशान थी। और अंशु ने खुद अपने वीडियो में ये चीज़ बोली है कि उसको कहा जाता था कि तुम्हारी वजह से लड़ाई हो रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको मना किया जाता होगा ना, भाभी के पास नहीं जाना है, उससे बातचीत नहीं रखनी है। और यहाँ पर सास ससुर को भी कहीं ना कहीं बरगलाया गया है रिश्तेदारों की ओर से। तो ये सारी बात जो है अब रिश्तेदारों के ऊपर ही है। तो यहाँ पर बता दूं आप लोगों को, सपना के आ, सपना कह रही हूँ मैं, अंशु के माता पिता बहुत ही सीधे साधे सिंपल लोग हैं। उन लोगों को इस पचड़े में पड़ने की ना तो ज़रूरत है, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी को अपने पास अब वो रह रही हैं। बहुत अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, जो एक भी वीडियो अपलोड करती है तो अंशु, लोग देखना पसंद कर रहे हैं अंशु को, लेकिन उसका फेस जो है ना वो भी देखकर पता लग रहा है कि उसको डॉलर और पैसे से कोई मतलब नहीं। वो बच्चा है, वो प्यार का भूखा है, उसको भी पता है कि उसको प्यार कहाँ से मिला था। सपना ने उसमें संस्कार बहुत अच्छे से, जब कहते हैं ना एक माँ की ज़रूरत होती है बेटी को, तो वो माँ का फ़र्ज़ जो है सपना ने निभाया। और उनकी सास भी बहुत अच्छे दिखाई पड़ रही थी, बहुत अच्छे से उन्होंने भी रखा है अंशु को, लेकिन बहुत ही प्रेशराइज़ किया जा रहा है, स्थानों के तले दबाया जा रहा है अंशु को। ये चीज़ें भी आप समझिए। ये मतलब वही रिश्तेदार हैं जो सपना को परेशान कर रहे हैं, वो अंशु को भी परेशान कर रहे हैं। वो ये नहीं देख रहे कि एक तरफ तो सपना उनकी भाभी है और तो जो अंशु है वो उनकी बेटी है, है ना। तो भाई अपने वीडियोस में आकर कुछ एक बातें ऐसी उन्होंने बोली, उसके बाद वो सारी वीडियोस उन्होंने अपनी हाइड भी कर ली, हटा दी वहाँ से, जो कुछ भी करा।
लेकिन उनके कमेंट सेक्शन में जाकर देखा, जब मुझे पता लगा ना इनका कोई चैनल है, पहले तो मुझे ही कमेंट आ रहे थे, मैंने डिलीट किए। अच्छा, जब फिर किसी ने मुझे लिखा कि डिम्पल दी आप जाकर देखिए कि इनके चैनल पर भी इनका खुद का भी चैनल है, तो ये आईडी चेंज करके आते हैं और ये ऐसे फालतू की बातें बकवास लिख कर जाते हैं सपना के लिए। एक तो वो अकेली लड़की जंग लड़ रही है, है ना, अगर उसके सपोर्ट में कोई आता है तो उसके लिए दकियानुसी ये लोग बातें करते हैं। अरे भाई ये तो कहते ना क्या ही बोले, इंडिपेंडेंट लड़कियां आज की तारीख में हो रही हैं, ज़िंदगी में बहुत कुछ कर रही हैं, चांद तक पहुंच गई हैं, लेकिन ये तो गांव देहात की लड़कियों को ही आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। भाई सपना सुंदर है, प्यारी बच्ची है, उसके जब पतियों ने नहीं रोका और सूरज जी को कोई एतराज़ नहीं था, उन्होंने दारू चैनल जो है खोला, उससे पहले उन्होंने Snappy girl बनाया है ना, वो भी अपनी वाइफ की जो है अपलोड करते थे, वीडियो एडिटिंग तक वो खुद ही करते थे, सारा कुछ वो ही कर रहे थे, है ना। सूरज जी के जाने के बाद राजवीर ने संभाला वो सारा कुछ। तो भाई सपना को तो जब उसके पतियों ने नहीं रोका तो ये गांव देहात वाले जो कह रहे हैं नचनिया, ये वो बड़ा चीप लगता है इनकी लैंग्वेज। और मैं आपको बताऊं, जब मैं इनके कमेंट सेक्शन में गई तो बेशक वीडियोस इनकी पुरानी, लेकिन हाँ लेटेस्ट कमेंट आ रखे हैं इनको, कोई चार घंटे पहले, दस मिनट पहले, कोई नौ घंटे पहले, या फिर कोई नौ दिन पहले, उन पे हाथ दिए जा रहे हैं जो सपना के लिए गलत बोलते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो में बोला था ना, जैसे कि नागिन बोल दिया, किसी ने डायन बोल दिया, ऐसे फालतू की बकवास कर दी। अच्छा जी, जो वो हो गया हो गया, लेकिन अभी जो है प्रेशराइज़ किया जा रहा है किसी न किसी तरीके से भी। अंशु जो है अपनी भाभी के कमेंट सेक्शन में ना तो कमेंट करेगी, उनकी वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं देगी, और ना ही वो उससे बात करेगी। तो सपना ने ये चीज़ क्लियर करी थी, कभी ना कभी हम मिलेंगे जब अंशु बालिग हो जाएगी, है ना, तो वो इंडिपेंडेंट होकर अपना फैसला कर सकेगी, बात कर सकेगी। लेकिन अंशु के क्या मम्मी पापा भी इस चीज़ के लिए अंशु को मना कर रहे हैं कि नहीं बात करनी तुम्हें सपना से, या फिर अंशु के जो पापा हैं वो नहीं चाहते हैं कि किसी वजह से उनकी बहन जो है वो नाराज़ हो जाए, उनकी नाराज़गी वो झेल नहीं पाएंगे, या फिर किसी वजह से अंशु के जो पापा हैं वो अपने बड़े भाई, हाँ जी, तो मैं यही बता रही हूँ कि भाई जो नाराज़गी वो अपने भाई बहनों की नाराज़गी के चक्कर में वो अपनी ही बेटी को कहीं ना कहीं, मतलब अब उन कहते हैं ना गांव देहात के लोग सीधे साधे होते हैं, उनको ये डिप्रेशन वर्ड ये सब चीज़ें, उनको एंजाइटी ये नहीं पता, लेकिन उस बच्ची को पता है, उनको इतना तो पता लगता है भैया हमारा बच्चा जो हंसता बोलता है सबके सामने, लेकिन इसकी आंखों में उदासी है, इसके फेस पर वो स्माइल नहीं है जो वो सपना के साथ रहकर वो खिलखिलाती थी, फेक नहीं थी, है ना। अभी उसकी थोड़ी स्माइल जो है आज नील गाय के बच्चे को उसने पकड़ा तो उसको अरु की याद आ गई, है ना। याद तो उसकी भाई, दिल तो उसका वहीं पर वो छोड़ आई है, उन बच्चियों के पास छोड़ आई है। वो बच्चियां भी बुआ बुआ कहती याद करती हैं, अरु याद करती है, सपना कितना याद करती है। भाई सपना ने अपनी बड़ी बेटी बनाया उसको, तो सपना कितना याद करती है उसको। वो तो कोई पल नहीं होता होगा जब वो याद ना करती होगी, है ना। तो यही वो सारी बातें हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे यही लग रहा है कि अंशु के जो पापा हैं वो अपने भाई बहनों की नाराज़गी से वो डरते हैं, इसलिए वो अंशु को बात करने से मना करते हैं सपना से, इसलिए वो सपना का नाम भी नहीं लेती। लेकिन हाँ, उसने अरु का नाम लिया, ठीक है, अरु और रोही का उसने नाम लिया, क्यों वो उसकी बहनें हैं, वो उनका नाम ले सकती है। तो शायद इसलिए उन्होंने बोला होगा भाई तू इनको याद कर, इनसे बात कर, ये हमारा खून है, ये इनको सबको याद कर सकती है, सपना का नाम मत लेना। ये मुझे लगा है। अब आप लोगों को क्या लगता है, आपको कमेंट सेक्शन में अपनी राय, टिप्पणी, नाराज़गी जो भी है आप ज़रूर से रखिएगा, क्योंकि आप लोग इतना टाइम अपना, इतना वैल्यू टाइम देकर हम लोगों को देखते हो, तो आप लोगों की भी कमेंट रीड करना मतलब हमारे लिए वो जिम्मेदारी बन जाती है कि आप लोगों की क्या सोच है। और आप लोगों के जो कमेंट सेक्शन में आपकी जो सोच होती है ना, वो कहीं ना कहीं मुद्दा बनाकर, या फिर कहते हैं ना एक कभी तो ऐसा होता है ना कि भाई बस हाँ, इतने अच्छे कई बार कमेंट होते हैं कि हाँ भाई वीडियो में ज़रूर से हम लोग वो पक्ष वो बात रखें, है ना। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस बात से सहमत भी होते होंगे। लेकिन फ़िलहाल तो इतनी ज़्यादा जो नेगेटिविटी थी, उस नेगेटिविटी से बाहर निकली है सपना। उसको अपनों का एक्चुअली में अपने होते कौन है उनका भी पता लग गया। बहुत समझदार सुलझी हुई लड़की है, उसको पता है कब कहाँ किस टाइम पर कौन सी ड्रेस वेयर करनी है, कौन सी ड्रेस पहननी है, कहाँ पल्लू लेना है सर पर, कहाँ वो ड्रेस पहन सकती है, कहाँ उसको साड़ी सूट पहनना है, ये सब उसको पता है, है ना। कुछ एक लड़कियां तो ऐसी होती हैं जो कि अभी सोशल मीडिया पर हैं, लेकिन अपने परिवार वालों का वो तमाशा दिखाकर व्यूज़ कमाती हैं, लेकिन सपना उनमें से नहीं है। उसने सिर्फ और सिर्फ अपनी बात रखी कि वो क्यों परेशान है और घर छोड़ने की उसने वजह बताई, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। उस बात को लेकर उसने अब वो बहुत ज़्यादा हाईलाइट भी नहीं किया, कुछ नहीं किया, ना वो सास ससुर का नाम ले रही है ना किसी और का ले रही है। बस उसको ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, अपनी बच्चियों के लिए आगे बढ़ना है। लेकिन ये जो रिश्तेदार हैं जो अपनी बीवियों से कुछ भी करवाते, डांस करवाते, सोशल मीडिया पर दिखाते, लेकिन इनका जो मकसद है वो यही है कि सपना को जो है गलत सलत बोलना है। उनको ये पसंद नहीं आया कि सपना को सपोर्ट कैसे मिल गई। उसने आगे से जो उसको व्यूज़ मिल रहे थे उससे भी कहीं ज़्यादा डबल ट्रिपल मतलब चार पाँच गुना ज़्यादा व्यूज़ मिलने लग गए। उससे भी ज़्यादा जो पहले वो अपने इन लॉज फैमिली में रहकर अर्निंग कर रही थी, जो कहते हैं ना हमारी वीडियो मत बनाओ, उनकी मदर इन लॉ ने कहा था, उससे ज़्यादा उसको अर्निंग होने लगी, है ना। वो आगे दिन दुनी रात चौगुनी वो तरक्की करेगी और जी उसको देखकर सपना को बाकी औरतें भी इस बात को सबक लेंगी कि ज़िंदगी जो है वो रुकती नहीं है किसी के जाने से। ठीक है, उनकी यादों में तो आप रह सकते हो, उनको अपनी यादों में सहेज कर रख सकते हो, लेकिन अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए आपको खुद ही आगे बढ़कर वो सारी चीज़ें करनी है। क्योंकि आपके परिवार को, आपकी दोनों बच्चियों को, सपना को ये चीज़ समझ आ गई कि कोई दो रोटी देने आने वाला नहीं है। यहाँ पर सपना सारी प्रॉपर्टी, पैसा, ये सब चीज़ें, जेवर सब छोड़ आई, तो आप समझिए कि उसको लालच भी नहीं है। लेकिन अपनी बच्चियों के लिए जो उसका हक बनता है कि उसके पिता की प्रॉपर्टी पर, तो वो तो वो कभी भी नहीं छोड़ेगी। जो रिश्तेदार सोचकर ये बैठे हैं कि सपना अब चली गई है तो अब जो है डेरा जमा लो, है ना, बुआ के यहाँ जाके वो सारा कुछ अब हमारा हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं। वो रिश्तेदार भाई क्या है, अब क्या ही बोले, रिश्तेदारी के नाम पर ही कलंक है। तो यही सारी बातें हैं, क्योंकि कमेंट सेक्शन में वो जो रिप्लाई देते हैं ना, बड़ा अजीब रिप्लाई देते हैं, क्या ही कहें। तो अभी का मेरा वीडियो यहीं तक, मिलती हूँ कल एक अच्छे से वीडियो के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने अपनों का ख्याल रखें, क्योंकि आप हो तो हम हैं।